कर्म से डकैत, धर्म से आजाद है shamshera, और shamshera की गूंज से फाइनली बॉलीवुड अच्छी फिल्में बनाने के ट्रैक पर लौट आया है। हेलो, मेरा नाम है प्रियंका और मैं देखकर आई हूँ Ranbir Kapoor, Vaani Kapoor और Sanjay Dutt स्टार मच अवेटेड और मसाला एंटरटेनर फिल्म shamshera. और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आखिर क्यों आपको ये फिल्म देख लेनी चाहिए। वेल, इस फिल्म से Ranbir Kapoor ने 4 साल बाद फिल्मी स्क्रीन पर वापसी की है और रणबीर ने बता दिया कि वो बॉलीवुड में ना सिर्फ कपूर नाम की वजह से नहीं, बल्कि उनके अंदर टैलेंट जो है ना वो कूट कूट कर भरा हुआ है। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं फिल्म की कहानी की। फिल्म की शुरुआत होती है Ronit Roy की आवाज से, जो खमेरा जाति के लोगों के बारे में बता रहे होते हैं कि कैसे मुगलों का शासन आया और खमेरा जाति के लोगों को अपना घर बार सब कुछ छोड़कर जाना पड़ गया। खमेरा का सरदार था shamshera यानी कि Ranbir Kapoor. ये लोग डकैती करते थे, कहते थे कर्म से डकैत धर्म से आजाद, ये इनकी जाति का ना मूल मंत्र था। लेकिन एक बार कुछ ऐसा होता है कि काजा शहर के किले में इन सभी खमेरा जातियों के लोगों को ना बंदी बना लिया जाता है। अब ऐसा क्यों हुआ और किस लिए हुआ, अगर मैं ये बता दूंगी तो स्पॉइलर नहीं हो जाएगा। आप इतना जान लो कि shamshera और उसकी जाति वालों को कैद कराने का काम शुद्ध सिंह यानी कि Sanjay Dutt ने किया है। फिल्म में Ranbir Kapoor डबल रोल में हैं, एक किरदार का नाम है shamshera और दूसरे किरदार का नाम है बल्ली। फिल्म में Vaani Kapoor भी है जिनके किरदार का नाम है सोना। एक तरफ जहां शुद्ध सिंह का अत्याचार बढ़ रहा है तो वहीं दूसरी तरफ खमेरों की आजादी को लेकर भी लगातार चुनौती दी जा रही है। अब अपना shamshera अपने लोगों को आजाद करा पाएगा या फिर नहीं करा पाएगा, ये जानने के लिए आप अपना फोन उठाइए और टिकट बुक कराइए और जाके फिल्म देख डालिए। सबकी एक्टिंग की बात करें तो Ranbir Kapoor full A mark से पास हुए हैं। डकैत के रफ एंड रस्टिक लुक में ना Ranbir Kapoor जबरदस्त लग रहे हैं। shamshera के रोल में Ranbir Kapoor पूरी तरह से डूब गए थे। तो वही रणबीर के बाद जिस कैरेक्टर को देखकर आप सबसे ज्यादा मजे लोगे ना, वो है Sanjay Dutt का। अग्निपथ और केजीएफ के बाद Sanjay Dutt का ये वाला रोल भी ना हमेशा याद किया जाएगा। स्क्रीन पर उन्हें देखकर ना आपको गुस्सा तो आएगा ही, लेकिन कई बार आपका मन करेगा कि सीटी ना बजा दो जोर से। फिल्म के फर्स्ट हाफ में Vaani Kapoor का ज्यादा रोल नहीं है, लेकिन सेकंड हाफ में उनका रोल जो है वो अच्छा खासा है। फिल्म में Ronit Roy का रोल भी काफी छोटा है, लेकिन जितना भी स्क्रीन टाइम उन्हें मिला है ना, उन्होंने उसका भरपूर फायदा उठाया है। फिल्म में कई सीन्स ऐसे हैं जहां Ranbir Kapoor और Sanjay Dutt के बीच में ना एक्शन सीन्स को दिखाया गया है और उस सीन्स को देखकर ना आपके ना होश डेफिनेटली उड़ जाएंगे। फिल्म की सबसे अच्छी बात ही यही है कि आपको थ्रू आउट द टाइम ना बांधे रखती है।
आप ना बोर नहीं होगे। लेकिन हाँ, ऐसा भी नहीं है कि फिल्म में कोई कमी ही नहीं है। देखो, फिल्म का जो फर्स्ट हाफ है ना वो थोड़ा सा लंबा खिंचता हुआ लगता है, वो थोड़ा छोटा हो सकता था। इसके अलावा कई कई जगह पर आपको लगेगा कि आप केजीएफ देख रहे हो। किले के अंदर बंदी बने लोगों को देखकर आपको केजीएफ के रॉकी वाली फील आ जाएगी, लेकिन हाँ, कुछ पलों बाद ही ना ये फील ना आपकी एग्जिट हो जाएगी। फिल्म के दो गाने जी हुजूर और फितूर काफी ज्यादा पसंद किया हुआ जा रहा है। इनफैक्ट बैकग्राउंड में shamshera का जब टाइटल ट्रैक आता है ना तो फिल्म को आगे बढ़ाने में मदद करता है। सो फाइनल वर्डिक्ट, क्या फिल्म देखनी चाहिए या फिर नहीं? तो डेफिनेटली इट्स अ येस, आपको ना ये फिल्म जरूर देखनी चाहिए। देखो, Ranbir Kapoor और Sanjay Dutt का ना आपको अलग ही अवतार देखने को मिलेगा और अगर आप दोनों के डाई हार्ड फैन हो ना तो ट्रस्ट मी, टिकट बुक कराओ और फिल्म जाकर देखो, आप बोर नहीं होगे, पैसा वसूल आपका हो जाएगा। मैं इस फिल्म को दूंगी 5 में से 4 स्टार। बाकी आप फिल्म देखकर आ गए हो या फिर देखने जा रहे हो, जो भी आपके व्यूज है ना हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मेरा नाम है प्रियंका और आप देख रहे हैं News Tak. शुक्रिया।